नमस्कार, गुड मॉनिंग, लॉक्टाउन और उसके बाद अनलॉक, उसके बाद अब पूरे देश में वैक्सीन आने के बाद होप है और इसके चलते मैं जो है एक बार फिर अपनी सीरीज जो प्रॉमिसिंग टैलेंटेड इंडियन वॉक्सर्स हैं उनके साथ आपका तारू आपकी भेंट करवाता हूं यह मेरा मकसर है ताकि यह सारे भाई अपनी अपनी फील्ड जो की इन स्पोर्स की फील्ड है बॉक्सिंग है इन पर्टिकुलर उसमें अच्छा करें और इनकी कहानी से आपको प्रोच सहन मिले कि अगर आप बॉक्सिंग करने की आपने सोच राय स्कूल अप स्पोर्ट्स सोनीपज से करी है और मैं यह कहूंगा कि मेरी जो पहली बार जो इंट्रोड़क्शन से हुई थी जब मैं चटरसाल स्टेडियम में गया था दिल्ली में नवेंबर 2019 में और वहां पे मैंने स्कूल नैशनल गेम्स देखे थे और बॉक्सिंग में क्रिशन का 69 kg वेल्टर वेट कैटेगरी में सिल्वर आया था तो आइए इन से बात करते हैं अभी एक और चीज मैं बताना चाहूंगा कि स्पोर्ट्स के अलावा यह कुछ कोर्सिस कर रहे हैं फिट्निस के और उसके अलावा यह जो हैं अमिती युनिवर्स्टी नौइ करते हैं तो आइए इन से बात करते हैं क्रिशन आपसे मेलके बहुत अच्छा लगा बहुत खुशी हुई तो आप अपना जो बॉक्सिंग की जो जर्नी है इसके बारे में बटाइए कि शुरुवात कैसे करें बड़ा जोर से बोलिएगा तर्वात मैंने बॉक्शिंग की 2011 से की जी और मैंने नो साल बॉक्शिंग की है इसको कर रहा हूं और मुझे इंडिया रिप्रेजेंट करना और गोलम्ठीक में मलब कंट्रे के लिए गोल्ड जीतना है और ये मेरा एम है और तो इसे मेरे को यह बताओ केश्य है कि जो बॉक्शिंग स्थोर्ट है इसके बारे में आपने कैसे सोचा आपने कैसे घानली कि मुझे बॉक्सिंग करना है क्या चीज आपको इंस्पायर और मोटिवेट करी बॉक्सिंग करने के लिए जैसे कि बीवाने से हूं तो वहा हर एक परसन मलब बॉक्शिंग से मलब जनेटिक है कि लोग वहां बोक्षिं की तरफ जादे हैं तो मेरे भी अंकल, पापा और शब यही चालते थे कि मैं बोक्षिं को रहे हैं और इक अच्छा बोक्ष होगा मैं तो बच्पन से ही मुझे यह बताया है कि तुछ दो तुछ भरने हैं तो मैं अपको जो है आप और् में कुछ पताइए हमारे व्यूवर्स को कि कैसा रहा जर्णी और अचीवमेंट बताइए अपना कुछ अभी 2019 में जो एसे फाइनेसनल्स हुए थे वो मैं हरियाना से टीम में था और हरियाना से मिने रिप्रेजेंट किया रहे है और मालग काफी अच्छा था जर। तुम आखे के लिए मैं डेर शबयों के लिए पराइए हुए को Ver你 घृट को करो उंकितना हुए यह रड़ पार TW ㅎㅎ और उसके बार कुछ बढ़ाग को ऑन्रेक्टिन के लिए तना होगा हैं आगी क्या सोचा है तुमने के लिए इस मुकाम पर पहुचाया है आज तक जो आप किस-किस को श्रे देंगे इसका इसका श्रे मैं मेरे कोट से सुनिल कुमार फोगाट को दिवा जो बच्पन से ही मैं जब फॉर्ट स्टेंडर में था तो उसी टाइम से मुझे करवा रहे हैं और मैं उन्ही को अपना हिं कि माबाप का कितना यह युगदान रहा है माबाप ने मुझे पूरा स्पोट खिया है और मैं में श हमेशा से करते रहे हैं औरन्हों ने मुझे कहा काई तुम जो भी करो मैं तेरे साथ हूँ पर तुम अच्छा कर यूदे हैं जह इंका टैलेंट है बॉक्सिंग की अच्छा लगता है जब बॉक्सिंग के अलावा और भी टैलेंट्स उभर के आते हैं हमारे बॉक्सरों के और अगर किसी के अंदर ये टैलेंट है कुछ लिखने का तो हमें ज़रूर सुनना चाहिए सपोर्ट करना चाहिए फिलाली में मैंने कवीता लिखिया है अपने कोड़ा से जोड से बुझेजा निया था पर लिखने चुर Test अचाल vedere आज अवे समयमाएना किसे ने किसे पर विशवास है और बड़े बाई अर्समें में रहा हैं और लुडko अज इस बास नयंमा दुनिया तक किस तरह वता हूं यो तेरह भाई श्न कर्व मेरा जीमाश स आपने शोटे भायगी को भूल मत जाना क्योंकि तु मेरे जिंदिगी बर्दी आसा है। बड़ भाई तु वात चीज है जिसने अपने तपढल है, मेरी फिकर है पर बड़े भाई तेरे शोटे भायगी है अरब अविश्रफ तेराइजी करें। बड़े भाई तू मेरी हर समस्या ने पता नहीं कैसे जान लेता है इससे बड़ी बात आज क्या बताओं मेरी हर समस्या बता अपनी मान लेता है बड़े भाई मेरी खात्यर बहुत सपने सजोए हैं और बड़े भाई एक तो तुए है जिसने मेरी अर्षमेश्चा अपने कंद्या बड़े भाई आज दुनिया में हर रिष्टा अपने आप में एक स्वार्थ है पर बड़े भाई क्ये बता हूं तेरा तो दिल और यो और बड़े भाई आज दुनिया भी कहती कि तेरा बड़ा भाई तेरी अजयान बड़े भाई तेरा मेरा तेरा प्यार यो रिष्टा मैंने जाता दुनिया दिखाना पर बड़े भाई जिस दिन दुनिया इसे जान जाईए उसे खुद दुनिया को पड़ेगा इसे सुनान बड़े भाई अगर मैं बात ना करपाऊं तो यूं मत सोचना कि तेरा भाई भूल गया तेरा ठिकाना अर बड़े भाई यह तो एक कवीता है तेरा भाई पूरी दुनिया गा दे अगर पड़े उसे ते लिए कुछ गाना बड़े भाई तेरे मेरे ते के गम है अर अकिकत तेरे जितना लिखू तनाए कम है बड़े भाई मेरे जियन में कुछ सारे इंसाफ करिये अर बड़े भाई तेरे छोटे भाई तक लिखने में गलती होई तो माफ करिये तेरा छोटा भाई कि तो यह था व्यूवर सिनकी कवी बहुत फावुक हो गया हुने, इनुष्टन हो गया हुन से के, मुझे उमीद है आप सबको पसंद आ होगा, all the very best, God bless you.